दोस्तो आज कल यूटूब को लोग फुल टाइम करियर के रूप में देखने लगे है और बहुत से लोग तो यूटूब पर थोड़ा बहुत गुरो होने के बाद अपनी जोब तक छोड़ देते हैं लेकिन दोस्तो आज हम जिस सक्स के बारे में बात करने जा रहे हैं वो आ नाम है गोरवत ने जो रीतू राठे जो यूटूब पर फ्लाइंग बीश्ट के नाम से काफी फेमस है दोस्तो गोरवत ने जो एक मिडिल क्लास फैमली से बिलोंग करते हैं लेकिन फिर भी उन्होंने अपनी मेहनत के दम पर ये मुकाम हासिल किया है दोस्तो ये सब आपक प्यार की सुरुआत कहां से हुई और क्यों इनकी साधी में इतनी ज़्यादा प्रेसानी आयी दोस्तो इन दोना के बारे में वीडियो के इंदर हम कुछ ऐसे इन सुने राज बताएंगे जिससे आप बिल्कुल अंज्यान है तो इसलिए दोस्तो ये वीडियो काफी पड़ाई में काफी अच्छे थे और बड़े होकर पाइलेट बनना चाहते थे लेकिन अमने घर के हालाद देखते हुए उन्होंने इस सपने को कुछ टाइम के लिए दिमाग से निकाल दिया पड़ाई में अच्छे होने के करण 12 के बाद गोरव का बिट्स दिलानी दुबा कर दिया और साल 2004 में IIT खरकपूर में उनका सिविल इंजीनियर की पड़ाई कंप्लीट कर लिए उन्होंने इंजीनियर के टाइम ही उन्हें जिम का और बोडी बिल्डिंग का भी काफी सोंग हो गया था और अपनी फिटनेस को लेकर वो काफी सीरियस भी हो गए थे और पाइलेट इंडिको एरलाइन जोइन कर ली और इसी के साथ साथ वो बहुत से बोडी बिल्डिंग कॉम्पिटिशन में भी हिस्सा लेने लगे दोस्तों मैं आपको बता दू गोरव एक पाइलेट के साथ साथ एक सर्टिफाइड फिटनेस ट्रेनर भी है और इसी को लेकर गोरव साल 2016 में थोड़ा बहुत फिटनेस और बोडी बिल्डिंग की जानकरी वीडियोज के थुरू यूटूब चैनल बना कर देने लगे थे लोगों को और जब यूटूब पर उनकी वीडियो थोड़ी बहुत वायरिल होने लगी तब इसे ही गोरव ने यूटूब पर यूटूब चैनल ओपन किया फ्लाइंग बिस्ट के नाम से जिस पर वो डेली व्लोग किया करते हैं और उनके डेली लाइफ व्लोग भी लोगों दुवारा काफी पसंद किये गए और आज फ्लाइंग बिस्ट इंडिया के टोप 10 व्लोगर की लिस्ट में भी सामिल है और अभी उनके फ्लाइंग बिस्ट यूटूब चैनल पर पूरे 8.4 मिलियन सब्सक्राइब कंप्लीट हो चुके है जो दोस्तों अपने अब में ही काफी बड़ा नंबर है दोस्तों अभी गोरव की प्रसनल लाइफ के बारे में बात करे तो उनकी 5 फरवरी 2016 को रितुर अठी के साथ साधी हुई थी रितु से उनकी पहली मुलाकात मार्च 2015 में हुई वो अपनी पहली मुलाकात से एक दूसरे को काफी पसंद करने लगे थे और उसके बाद दोनों की फेस्बुक के जरिये बात होना सुरू हो गई और फिर क्या हुआ दोनों ने डेट करना स्टार्ट कर दिया और बहुत ही मुश्किलों के बाद अपने घरवालों को राजी करे और पूरे एक साल के बाद इन्होंने साधी भी कर ली अभी उनकी दो बेटिया है बड़ी बेटी अभी पांच साल की है और उनकी छोटी बेटी डेड़ साल की है रितुर अठी के बारे में बात क को हर्याना के एक चोटे से गाव बुन्दाना में हुआ। रितू की चार बैने है और एक भाई। रितू जिस गावं से भिलोंग करती है, महा लड़कियों को पैदा होते ही माथ दिया चाता था। महा लड़कियों की पढ़ाई करने की पर्मीशन भी नहीं थी पर रीतु का सपना हमें से ही पढ़ने का था वो अपने दम पर कुछ बनना चाहती थी सोसाइटी के काफी ज़्यादा प्रिसाइज करने के बाद भी उनके ममी पापा ने उनको पढ़ाया और आज रीतुराटी एक नामी एरलाइन्स भी कैप्टन है और हाँ दोस्तो अभी तो उनका तीक तीसरा चैनल भी है रसबरी के वापा जिस पर अभी 13 लाग सब्सक्राइब कम्पिल्ट हो चुके है दोस्तो अभी गोरवत नेजा और रीतुराटी यूटूब से अच्छा कासा पैसा भी कमा रहे है उनकी कमाई के भोच से सोर्स है जैसे यूटूब स्पोंसर सी ब्रेंड परमोशन अफ्लेट मार्किटिंग आ दी इन सभी सोर्स को मिलाकर उनकी एक महीने की कबाई लगवा 50-60 लाग रुपे बड़े आराम से है तो दोस्तो ऐसे बन गया गोरवत नेजा अपनी मेहनत के दम पर एक मिल्ट क्लास फैमली का लड़का इतना बड़ा व्लोगर और बोडी बिल्डर दोस्तो आपको इनके व्लोग कैसे लगते है हमें कमेंड में जुरूर बताना और अगर आप इनके पक्के वाले फैन हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राब करने के साथ साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना क्योंकि हमारे चैनल पर आगे भी आपको ऐसे इंट